ये वो एक्ट्रेस हैं जो 21 साल की उम्र में ही देवानंद के साथ फिल्म देश परदेश से अपना डेब्यू की। ये एक्ट्रेस को फेमिना टीन प्रिंसेस का ताज मिला था। 80 के दशक में उनके नाम का बॉलीवुड में डंका बजता था। हेलो फ्रेंड्स, आप सबको मेरा सादर प्रणाम। मैं हूं दीप्ति और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल फोर्थ आई सिनेमा। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं अंबानी फैमिली की छोटी बहू tina ambani के बारे में। tina ambani का जन्म एक गुजराती फैमिली में हुआ था। tina ambani ने बहुत सी हिट फिल्में बॉलीवुड को दिए थे, जैसे लूटमार, मनपसंद, rocky, सौतन, कर्ज, बातों बातों में, बड़े दिल वाले। Dhirubhai ambani के छोटे बेटे और मशहूर उद्योगपति anil ambani से इनका लंबे समय तक अफेयर चला। इनकी शादी के समय बहुत अड़चने आई, पर आखिरकार दोनों की शादी हो गई। फिल्म rocky में टीना ने संजय के साथ काम किया था और ये sanjay dutt की डेब्यू फिल्म थी। इस फिल्म की शूटिंग के दौरान दोनों में प्यार हो गया था। टीना संजय के प्यार में पागल हो गई थी, पर संजय के ड्रग की लत का जब टीना को पता चला तो वो संजय से अलग हो गई। फिर टीना का rajesh khanna के साथ भी अफेयर चला। दोनों लिव इन में काफ़ी समय तक रहे। राजेश टीना से काफ़ी बड़े थे उम्र में, पर इनका ये प्यार शादी तक नहीं पहुंचा। anil ambani से टीना की मुलाकात एक शादी के फंक्शन में हुई। अनिल ने एक इंटरव्यू में बताया था कि उन्हें टीना को देखते ही प्यार हो गया था। टीना उस फंक्शन में ब्लैक कलर के साड़ी में आई थी। उस वक्त वो उन्हें वहीं दिल दे बैठे थे, पर शादी के फंक्शन के बीच दोनों की कोई बात नहीं हुई थी। फिर कुछ समय बाद उनकी मुलाकात अमेरिका में दोबारा हुई। तब अनिल ने टीना के सामने कहीं घूमने जाने का प्रस्ताव रखा और उन्होंने anil ambani का ये ऑफर ठुकरा दिया। फिर इनकी एक मुलाकात जो कि टीना मुनीम की भतीजी ने करवाई, वहां दोनों ने गुजराती में बात किया। उस मुलाकात में टीना anil ambani की सिंप्लिसिटी देखकर काफ़ी ज़्यादा उनसे इम्प्रेस हुई थी। फिर धीरे-धीरे टीना और अनिल का अफेयर शुरू हुआ। Dhirubhai ambani का परिवार काफ़ी ट्रेडिशनल था और उनका सोचना था कि फिल्मी बैकग्राउंड वाली लड़की उनके यहाँ एडजस्ट नहीं कर पाएगी। अनिल ने अपनी फैमिली को मनाने की बहुत कोशिश की, लेकिन उन्हें हमेशा ना में ही जवाब मिला। फिर फिल्मों का काम पूरा करके टीना इंटीरियर डिजाइनिंग की पढ़ाई के लिए अमेरिका चली गई और 4 साल तक दोनों के बीच कोई कांटेक्ट नहीं रहा। पर अनिल ने दूसरी लड़की से शादी करने से साफ इनकार कर दिया था। तब अंबानी फैमिली को लगा कि अनिल सिर्फ टीना से ही शादी करेंगे, नहीं तो वो शादी नहीं करेंगे। तब जाके अंबानी फैमिली टीना से अनिल की शादी कराने को रेडी हुई। फिर अनिल ने टीना को भारत वापस आने को कहा। जब वो वापस आई तो अनिल ने टीना को अपनी फैमिली से मिलवाया और फिर दोनों की शादी बड़े धूमधाम से हुई। अनिल और टीना के दो बेटे हैं, अनमोल अंबानी और जय अंशुल अंबानी। tina ambani आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you.